तो अपने एक्सपेडिशन के आखरी हपते में हैं हम और आज हम अपने पल्टन के साथ निकले हैं धौन उडियार की ओर मौसम उस लाइक नहीं है कि कोई नजारे दिखें लेकिन फिर भी हम इस जंगल में हैं तो एक बार वहाँ जाना बनता है रास्ता काफी रिस्की है और बारिश और कोहरी की वज़े से काफी ज्यादा स्लिपरी भी हो गया है इस जग़ का नाम है धौन उडियार उडियार मिंस गुफा इस इस इलाके में काफी गुफाए हैं जो हमें बारिश से बचा रही है अभी भी हम अपनी डेस्टिनेशन से थोड़ा दूर हैं लेकिन ये गुफाए हमारे साथ है जिसकी वज़े से हम बारिश से बचे हुए हैं तो यहां पहुचने के बाद हम थोड़ी देर टेंट में रुकें क्योंकि बारिश बहुत हो रही है और जैसे ही बारिश कम हुई हम निकले वापस टेंट को इस बार नीचे वाले रास्ते से वापसी कर रहे हैं जो कि पहले के मुकाबले और ज़्यादा रिस्की है श्यवाज श्यवाज यहाँ से नी बाद हुआ है यहाँ से जीचे गी दरहँ है तो आज है फिर्ट आप जुलाई सबा नौ बजे हैं मौनिंग के और मौनिंग में तोड़ा सा मौसम साब था आज बादल बादल निकले हुए थे लेकिन धूब भी निकल थी थोड़ी बहुत तो अभी कोहरी का सीजन चल रहा है और मौनसून सीजन है क्योंकि जुलाई फर्स वीक है तो जुलाई और अगस्त जो है मेंली जो बारिश वाले मौसम कहे जाते हैं तो वो है अभी फिलाल यहां पर क्योंकि इस बार काफी ज्या काफी सारी लोग घर जा चुके हैं क्योंकि लास्ट वीक है और अराउंड हम 10 जुलाई को यहां से निकल जाएंगे अगर बारिश होती है 10 जुलाई को तब थोड़ा सा शिफ्ट होगा या फिर 11 बार जब भी मौसम सही होगा कि अबल चार दिन बचे है आज के दिन को लग गीट के पास से जो लगडी लगाई जाती है वो शायब बहना गई हो उस पर भी काफी जादा डाउट है कह रहे है कि जो आधे लोग घर जा इचुके है वह कह रहे है कि काफी ज़ीया हिल रहा है वह सपोर्ट जो है उसका भी डर है अब जाने का अगर बहूत जादा बारि है तो उस तिन के लिए हमें दोड़ा सा त्यारी करनी है कि मौसम कैसा रहता क्योंकि घर जाने जाने तक जो है तीन-चार नभियां मिलती हैं तो उस पे बहुत ज़्यादा पानी का बहाव होगा तो उसको कैसे पार करेंगे वो भी एक चैलेंज है बाकी मैंने दो तीन चीज़ें गई थी आपसे कि एक तो लाम लड़ी एक धौने उड्यार बाकी दोनों चीज़ें हो चुके और तीसरा गाता मैंने आपको गलेशियर जो गलेधार कहते हैं तो वहां थोड़ा सा अभी डाउट है क्योंकि उस तरब को जो है कोहरा हर दिन लगा हुआ है तो शायद ही कुछ भी दिखाये दें अगली बार के लिए उसको रखेंगे हम काफी लोग जो है घर जा चुके हैं काफी लोग और जो लोग बचे हों दस तारीक को जाएंगे और आज पांस तारीक है आज भी काफी लोग गए ale एक तारीक को ग जहां भी टेंट लगाते हैं तो वो शायद बाद में आएंगे मॉनसून है इसलिए कुछ आइडिया नहीं कि कब बारिश होगी कब कोहरा लगेगा कब धूप होगी एकदम से मौसम चेंज हो जा रहा है और जो पेड़ पॉंदे हैं जो आसपास में फूल वाले जो मैं आपक बहुत ही टफ टास्क है तो लोग मैक्सिमम जो है उपर जा रहे हैं टॉप की तरफ और यहां से नीचे की तरफ टेंट से नीचे की तरफ जो है कीड़ा जड़ी जो है फ्यूज होने लगी है तो क्या होता है कि जो कीड़ा होता है अगर सीजन ओफ होने लगे तो उस जड़ी है वो किसी काम की ने रहती है वो फ्यूज हो जाते हैं जो सही वाली किड़ा जड़ी होती है वो एकदम टाइट रहती है जो एकदम नहीं होगी जो सीजन आफ हो जाने के बाद किड़ा जड़ी फ्यूज हो जाते हैं तो नीचे से उपर की तरब जाता है सीजन तो अ यहाल फिलाल तक का, 5 विलाई तक का और 6, 7, 8, 9, 10 तक का हमारे जो भी है, उन्में आपको बताऊँगा और मिलते हैं, बाकी अभी फिल्ड में चलते हैं और अपना काम करते हैं, थोड़ा शूट करते हैं, और कीड़ा जड़ी ढूंटते हैं बारिश कम हुई तो हम फिर से निकले हैं सेम की तरफ लेकिन कोहरा अभी भी चारो तरफ लगा हुआ है और कुछ ही देर के बाद बहुत भयंकर बारिश भी शुरू हो गई इस आखिरी हपते में बारिश का कहर कुछ जादा ही हो रहा है जिस वज़े से हम जड़ी बहुत कम देख पा रहे हैं आज है सिक्स्त ओप जुलाई और मॉनिंग से लगातार बारिश हो रही है अब ही आदे गंटे के लिए वैदर विंडो खुला हुआ था बट दोबारा से बारिश शुरू हो चुकिया तो अब ही कुछ आइडिया लगनी रहा है कि कब बारिश होगी कब नहीं होगी इसलिए जब भी थोड़ी से बारिश कम हो और यह तब जड़ी देखने जा रहे हैं लेकिन बहुत ज़ादा बारिश की वज़े से वापस आना पड़ रहा है क्योंकि भीगने का डर है एक लेवल तक बारिश को झिला जा सकता है लेकिन उसके बाद अगर कपड़े गीले होगे तो फिर बीमार होने का डर है तो यह है तो आखरी पड़ाओं में है हम अपने पूरी हर्याली हो चुकी है जितना भी आसपास में मौसम कभी भी चेंज हो जा रहा है मौन्सून है क तो अभी घर जाने का भी डर है कि जो मैंने आपको पुल वाला सीन बताया था वो है और हर नाले जो भी नदिया है जोटी मोटी हर जगह से पानी निकलना शुरू हो चुका है जिससे की नदी जो है अपने उफान पे है बहुत तीज आवाज आरी है जब बारिश रोग जा होगा वैदर और उसके बाद 10 तारिक या जब भी मौसम सही होगा तब वापसी करेंगे जो पेड़ कौंदे हो बड़े हो चुके हैं कापी बड़े हो चुके हैं घुटने तक तो उससे भी भीकने का डर है तो अभी बारिश रुकती है तो यहां से निकलते हैं जड़ी दे चीज होगा तो अभी वेट करते हैं और मिलते हैं आपसे आज है साथ जुलाई और आज बहुत लोग जंगल से घर को गए हैं तो जो बचा हुआ सामान था वो लोग हमें दे गए खाना खागर हम लोग निकले हैं जड़ी देखने पूरी लड़ियों में पौधे बहुत बड़े हो चुके हैं जिसकी वज़े से हमें इन पौधों के बीच जड़ी देखने में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही है क्योंकि आज मौसम थोड़ा बेहतर है और दिन के मुकाबले तो आज जितना हो सके उतना हम कोशिश करेंगे कि जड़ी खोजें क्योंकि कल के मौसम का कोई भी अंदाजा नहीं है शायद मौसम ठीक भी हो या नहीं आज हमारी पल्टन काफी दूर तक निकली है क्योंकि दो-तीन दिन ही बचे हैं जंगल में तो इन दिनों को हम अच्छे से यूज में लाना चाहते हैं सुबह के मुकाबले कोहरा बहुत ज्यादा लग चुका है जिस वज़े से जड़ी देखने में बहुत मुश्किल हो रही है घर जाने का डाइम आ चुका है बहुत तीज बारिश है बारे बुचे के बार लगो यहां मौसम खराब हो रहा है तो शायद अभी नीचे की तरफ निकलेंगे जहां पर भारिश चुकेगी कि अबर कीशी दूफा में वेट करेंगे उडियार में तो बारिश चुकेगी तब लीड़ा जड़ी ढूंडेंगे अगर टाइम हो जाता है तो तो टैंट में चलेंगे तो वापसी गर रहे हैं तो लाव तो अभी हम टैंट की तरफ निकले हैं और अभी मैं गौर कर रहा हूं कि जिस घांगल से हम अभी जा रहे हैं वहाँ ये पौंधे बहुत बड़े हो चुके हैं जबकि पहले ये कुछ ऐसे थे अभी सिच्वेशन यह है कि उपर से आ रहे हैं कीड़ा जड़ी घूंट वे लेकिन बारे बज़े के बाद लगातार वारिश हो रही है तो टैंट में पहुंचने वाले हैं यहां पे नेपाल में चार-पाच टैंट थे वहां से ले गया आँ तक लेकिन आज सब लोग जा हैं मॉर्निंग में तोड़ा मौसर मुझ सभी था इसलिए तो बाहर लोग जा रहे हैं उदर अब बाकी अपना टैंटे एटर है और यह जगह जहां से हम पानी लाब गया है यह पहले कुछ ऐसा था टैंट में पहुंचने के बाद का रूटी जड़ी गिनना इस बारे में डिस्कस करना जबार ठीक है करा या था बड़ी है बड़ी कर दो कि जो कि अधने खुड़ जानु यार ये जन तुलेना जानु पमनना फ्रनु बाला, आजा नुआ है यह ब्याद बाइब तो तो अच्छ चलते हैं यहार कई दस जड़का हो आफिर पर जारते हैं वह क्यों क्यों गया ना डर्न हो गया गुडबाई कहने का डाइम आच हुआ है क्योंकि आज डिसाइड हुआ है कि कल सुबह निकल रहे हम घर की दरफ और आज इसलिए हुआ डिसाइड क्योंकि काफी दिनों से लगातार बारिश हो रही है और वैसे भी दस का हमारा प्लैन था लेकिन एक दिन पहले जो है वह हो च डिफका जडी है वह और सीजन हो चुक है उठें प्यूज होने यह शरू हो चुक है adequately जितनोंगों गओभी जडी मिले जक्ना गणीमी है दो इसका मतल viktigt है कि दोर आज है एक बात है और बाकी सुनने में आया था कि परसों आने की दस्तारी को हाई अलर्ट है बारिश की वज़े से तो इसलिए हमने नौ को जाने का प्लाइन किया है और कल सुबह हम निकलेंगे कल नौ जुलाई को आज है आठ जुलाई और दिन में थोड़ा बहुत हमने जड़ी देखी लेकिन सुबह से बारिश थी सुबह से और दिन के बाद जो है मौसम सही हो गया इसलिए हमने डिसाइड किया कि क्या पता कल भी सही हो मौसम तो कल निकलते हैं पस एक दिन पहले हो चुका है बाकी नौ क पहुंचेंगे हम और अभी तैयारी कर रहे थे हम जितना भी राशिन बचा हुआ था तो इसको पैक कर रहे थे तो यह डिसाइड हुए और बाकी दो-तीन टैंट वाले लोग है हमारे ही गाओं के तो वो भी कल साथ में आ रहे हैं तो उनसे भी बात हुई थी इस बारे में वो भी कल साथ में जाएंगे तो डर सिर्फ इस बात का है कि जो नदी बार करने वाला जो पुल है लकडी का सिर्फ उस पर कैसी जाएंगे तो वो देखना है बाकी टाइम टू से गुडबाई हर चीज़ को एक गुडबाई जरूर कहना बढ़ता है तो इस सेला पानी को अगरी मेमोरीज रही और काफी अच्छी मेमोरीज रही काफी नाया एक्सपिरियंस मिला और तफ टेरिन में इस हाइटिटूड में कैसे रहते हैं यह जानने का मौका मिला और बाकी यह खुबसूर्ती तो मिले ही मिली तो कल सुबह मिलते हैं आप से अभी थोड़ा सा इस बयालिस दिन का उसको दुबारा याद करेंगे और कल सुबह निकलेंगे तो अभी है घर जाने का दिन और आट बजे है मौनिंग के सुबह सही लगतार बारिश हो रही थी हमें लगा शायद मौसम सही नहीं होगा अभी भी सही नहीं है लेकिन बादल लगे हुए हलकी बारिश हो रही लेकिन जाना है बहुत ज़्यादा बारिश होती तो पैन कैंसल हो जाता कल पे शिप्ट हो जाता और कल रात से ही लगातार बारिश हुई लगातार सुभए तक अभी थोड़ा बहुत बंद है तो अभी टैक वैक करने समान फिर यहां से निकलते हैं और पहला डर हुई है कि पुल लकडी कैसे क्रॉस करेंगे क्योंकि लगातार बारिश हुए तो नदी बहुत उफान पर है तो वही देखना पड़ेगा और बाकी मैं बहुत कुछ तो वीडियो बना नहीं बाऊंगा क्योंकि मेरे फोन में बैटरी है 13% जितना हो पाएगा हम करेंगे जहां पर डेंजरेस रास्ता है वह शूट करेंगे और अभी यहां से निकलते हैं और थैंक्यू सो मच इस तो पॉच्च चुके जहां पर मैं गहरा था कि लकडी का लिए पुल बना है और थोड़ी से गट्स दिखाने की जरूद आ चुकी है आप फूंगा गेट में पहुच चुके हैं वहां पर सारे भाई लोग हैं उधर पर तो जो है वहां पर मैं आपको पुल दिखा देता हूं पुल भी नहीं है कुछ ऐसा ही लगा लीजिए लकडी का तो दोनों तरख से वही पर जाके देखता है लोगती है कर दे這是 प्राइज है आप भी बाड्ट, पैक अज़े, अज़ आब है, झार को चुदीर है, प्यूँ नबदेंगा, चार कि आपने के चारा को अज़े, एड़े, है, पार करा कि आपने तो, जबदेंगा को दोफाफ है, यार बर्ली एकुछ, ज़े, है है टोडिया, तो पर आपने के ज़संगे, थैंकियू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो और यह सीरीज यहीं भी खतम होता है और इसके आगे का सीरीज जल्दी आएगा कुछ नया आएगा तो यह है यहां का नीचर और इसको फिलाल इस साल के लिए गुडबाई कहने का डायम आ चुका है तो मिलते हैं थैंकियू सो मच नमस्ते जी